सरोका बिहार की सियम निटीश कुमार दोहजार चौबिस के चुनाव को लेकर रणनीती बनाते दिख रहे हैं। निटीश कुमार ने लालू के साथ मिलकर दिल्ली में सूनिया गांधी से मुलाकात की है। तो वहीं बिपक्ष के नेताओं ने निटीश कुमार परतंज कस्ते हुए कहा कि बीमार लालू को लेकर बिहार की वेज़ती कराने निकले हैं। उन्होंने कहा कि अपनिटीश को युवाओं को मौका देना चाहिए। देखिए ये अभी सभी से मुलाकात करेंगे बिहार को अरजक्ता के वातावरन में डाल दिये हैं। दोनों आदमी की बिहार से जो बदले की भाव मन में रहा परसासनिक तंत्र परसासनिक अरजक्ता ब्रजटाचार अपराद पर कंट्रोल करने की वज़ाए। ये अपने स्वार्त महत्वा कंच्छा की पूर्ति के लिए दरदर भटक रहे हैं। लोग महत्व नहीं दे रहा है, तरजी नहीं दे रहा है, बिहार को हंसी के पात्र बना रहे हैं और बिहार के लोगों को लज्जित करवा रहे हैं। कोई पूछ नहीं रहा है को यह अपने मुखमंत्री मुखमंत्री और बीमार बड़े भाई को ले करके यह क्या संदेश देना चाहते हैं कि अरे आप अपना बढ़ियां से विहार का कर्तब निभाते विहार को बहतर बनाते हर छेत्र में जो फिसंडी बनते चला गया आपका गवफ दिर्टे जा रहा है अब कहां भटक रहे हैं सचमुच में इस अवस्था में आपको सन्यास लेना चाहिए नए लोगों को अफसर देना चाहिए बिहार सरकार के वन एवं परियावरण मंत्री तेज प्रताप यादव आज अपने पार्टी के कारियाले पहुचे जहां उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष जगदा नंद सिंग से मुलाकात की साथ ही साथ उन्होंने कहा कि सरकार में हमें जो मंत्राले मिला है हम पूरी इसलिए हमने इसको अभियान को जो डिपार्टमेंट के हम मंत्री हैं जो चीज जिम्वारी हमको मिली है उसको सर्दा पूर्वक हम निर्वान करने का काम कर रहे हैं और लगतार इस फिल्ड में हम अपना कारे को बनाए हुए हैं बदलाव है और हमने बोला भी है कि ज्याद कम्यूनिटी हेल्थ सेंटर रामपुर चानन में आए दिन डॉक्टर प्रभारी मनमानी तरीके से आते हैं और जाते हैं जिसको लेकर कुछ दिनों पहले डियम संजे कुमार सिंग ने डाट फटकार भी लगाई थी सूत्रों की माने तो दवा इंस्चार्ज होने के बावज खबर नवादा से है जहां के उत्तर बारी धमनी गाउं में जमीन बिवाद में दबंगो ने यूवक की गला रेत कर हत्या कर दी साथी दबंगो दवारा यूवक के परिवार वालों को भी जान से मारने की धमकी दी गई इस घटना के बाद से गाउं में दहशत का महौल है परिवार के लोग दो बार थाने में लिखित शिकायत दे चुके हैं लेकिन अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई है कहा ये भी जा साइवन जागरुकता मार्च निकाला गया कैमूर जिला मुख्याले के अवाला प्रेखंडों में भी ये मार्च निकाला गया भववा के जद्यू कार्याले से निकल कर ये मार्च भववा प्रेखंड कार्याले तक गया मौके पर जद्यू जिला ध्यक्ष्य डॉक्टर प् पटेल सहित अन जद्यू कारकरता मौजूद रहे। खबर भागलपूर से है जहां थाना परिसर में आयोजित शांती समिटी की बैठक में लंगूर आ गए वहीं पूरी बैठक में लंगूर मौजूद रहे और आतितियों के बिस्कुट भी खाए। साथ ही लंगूर का पूरा वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है। जिसको लेकर ठाना अध्यक्ष नीरज कुमार ने कहा कि लंगूर के आने से थोड़ी देर के लिए हडबड़ी हुई हाला कि लंगूर पूरी बैठक स्षांती से सुनते रहे और बिस्कुट भी खाते रहे। भागलपूर जिले के पीर पैथी प्रखंड के सलीमपूर पंचायत इस्थित फौजदारी गाओं के मध विद्याले शाहाबाद में बच्चों के भोजन में कीडा मिलने से हरकम मजगया विद्याले में सोला सिक्षक और सिक्षिकाएं हैं जो सभी सुचारू रूप से वहीं कुछ बच्चों ने कीड़े वाले खाने को भी खा लिया इस घटना की भणक लगते ही मासूम बच्चों के परजनों ने हंगामा शुरू कर दिया परजनों ने कहा कि हमारे बच्चों की जिन्दगी के साथ खिलवार किया जा रहा है आखिरिस लापरवाही का प्रखंड शेत्र के बजेर गाउं में जल भरी यात्रा निकाली गई इस जल भरी यात्रा में सैखडों की संख्या मिस्रधालू ने हिस्सा लिया मिठिलेश कुमार पांडे ने बताया कि गाउं की ओर से भागवत कथा का आयोजन किया गया है जो आट दिनों तक लगातार चल होंगे काथा का समय दिन के दो बजे से शाम पांच बजे तक निर्धारित किया गया है कि माता जी द्वारा सेमत भागवत कथा का आयोजन किया गया है जिसमें समस्त क्रामें बंदू हम समाज के प्रतिश्टित आए छोटे बड़े सभी लोगों में द्वारा मिलकर करके इ खबर नवादा से है जहां जडियो कारकरताओं ने पूर बिधायक पूर्णिमा आयादों के नेत्रित में सतर्ता एवं जागरुकता रैली निकाली साथ ही पूर बिधायक ने भीमराओं अमबेटकर की मूर्दी पर मालियार पड़ किया जिसके बाद अपने कारकरताओं के साथ पूरे शेहर में भ्रमड किया इस दोरान पूर बिधायक पूर्णिमा यादों ने बताये कि साथ दलों का महागट भंदन बनने के बाद पूरे बिहार में सतर्ता जागरुकता चलाया जा रहा है देखे भारतिय जंता पार्टी पूरे देश में सामपरदाईक महाल खराब करना चाहती है भार्मिक उन्वाद पैदा करना चाहती है और उनके इस अभियान के किलाब हम लोग जन जागरान अभियान पूरे प्रकंड में आज बिहार के हर प्रकंड में जन जागरान अभिय जाघVारा से हम लोग आम लोगों को ज्यागुरू करना चाहते हैं। एग करना चाहते हैं। भार्तिय जनता पार्टी के साजीस के खिलाब हई जया से समाज में घृदा करार दो समाज में servетर आ कि जो क्रायरा उसको समाब कर दो बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार इंदिनो बिपक्ष के सारे नेताओं को एकजुट करने में लगे हुए हैं इसी बीच उन्होंने कल दिल्ली में प्रेस कॉन्फरेंस कर कहा कि हमारी सोनिया गांधी से मुलाकात हुई है सोनिया गांधी ने कहा कि अध्यक्ष पद चुना होने के बाद हम लोग फिर से मिलेंगे इसके बाद बिपक्षी एक जूट कर बात करेंगे दूसरी तरफ पटना में इस मुद्दे पलोग जन्शक्ति पार्टी राम बिलास के प्रवक्ता राजेस भट ने सवाल खड़े करते हुए कहा कि नितीज कुमार पिछली बार जब दिल्ली गय थे तब उनका फोटो शयसन चल रहा था और फिर उनकी सोनिया गांधी से मुलाकात हुई है तो मुलाकात की फोटो कहां गई चलिए आपको भी सुनाते हैं राजेस भट का ये बयान करने के लिए नितीज कुमार जी दरदर की ठोकरे खा रहे हैं हर राजनितिक दलों के दरवाजे खट खटा रहे हैं अभी हाल में सोनिया गांधी से उन्होंने मिलने का प्रयास किया लेकिन ये बेहद आश्यर जनक बात है कि इससे पहले जब राभूल गांधी से वो मिलेते तो एक फोटो शेशन हुआ था फोटो जारी उन्होंने किया था क्या बात है आखिर कि सोनिया के साथ जब उनक उनकी मुलाकात हुई तो उनका फोटो जारी नहीं हुआ तो ये बेहद रहस्य में एक सवाल है जो जिसका जवाब नितीश कुमार को देना होगा दूसरी बात एक और कहना चाहूंगा कि इससे पहले लालू जी पहले मिलते हैं और उसके बाद नितीश कुमार जी को मिलवाते हैं ये अश्यर जनक बात है कि आज नितीश कुमार जी किस हद तक भुटने टेकने को मजबूर हो गए हैं आकिर लालू जी अखेले पहले क्यों मिलते हैं बाद में नितीश कुमार जी को मिलने के लिए साथ क्यों ले जाते हैं ये बेहद एक मौजू सवाल है जिसका जवाब जहां अभिनव इंकलेव अपार्टमेंट के कैंपस में अग्यात बदमाशों ने फ्लिप कार्ट के डिलेवरी बॉय से लूट की खटना को अंजाम दिया डिलेवरी बॉय ने थाने में अग्यात लोगों के खिलाप मुकदमा दर्ज कराया है जिस पर कारवाई करते हुए पुलिस ने एक कमिटी गठित कर कुछ बदमाशों को गिरफतार किया है साथ ही आरोपियों के पास से लूट के सामान बरामत कर लिए गए हैं इनसे पुरी सामागरी जिनकी जिनकी जिसमें चार फोन भी बरामत हुए हैं उसमें दो आई फोन भी बरामत हुए हैं वो इनसे छीन लिया वो छीन के भाग गए इसके बाद तुरंट एक नेते एसेचो बरारी के नेते तुमें एक टीम कर गठन किया गया और तुरं छाप अलपुर से है जहां टोटा चालक की देर रात हत्या करके उसके शब को बगीचे में फेक दिया गया पुलिस ने चालक के शब को कबजे में कर आगे की जाच में जुट गई है वहीं मिर्तक के पर जनू ने बताये कि हत्या की वक्त किसी बात को लेकर उनकी कहा सुनी हो रही थ तो रात में शाड़े जारा भी लोग कॉल कि तो जीरो मैल से प्रेसंजर चोड़के घर आ रहे हैं उस वीच में घर ने आज फिर साड़े बारा भी रात में लोग कॉल कि तो नोट रीचीवल इनका मोबायल आ रहा था उसके बाद हम लोग खुजना शुरू कि मतलब डिड दुसमानी बगएरा नहीं से नालंदा में शर्पदंस की शिकार हुई एक महिला की मौत देर रात हो गई गटना के संदर में मिर्तिका के पती रवी कुमार ने बताया कि घर में अलमीरा पर रखे सुई धागा लेने उसकी पतनी कमरे में गई तभी अचानक वे सर्पदश क की सिकार हो गई जिसके बाद आनन फानन में शेखपुरा की नीजी क्लीनिक ले जाये गया जहां डॉक्टर ने भरती करने से मना कर दिया जिसके बाद निश्या कुमारी को घर लाया गया जहां पुछ लोगों की सलाह पर जाड़ फूक के लिए ले जाया गया जहां मामला कैमूर जिले से है जहां चोरी के आरोप में इस्थानी लोगों ने एक वेक्टी को पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया मामला मोहनिया नगर के चांदनी चौक से 300 मीटर पश्यम वाहन इस्टेंड के पास का है जहां दो बच्चों को एक वेक्टी जबरन अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रहा था इसी बीच बच्चों के शोरगुल से आसपास के लोग इखटा हो गए और वेक्टी को पकड़ लिया वहीं मौके पर पहुची मोहनिया पुलिस ने बच्चा चोरी के आरोप में एक को गिरफतार कर लिया साथी पुलिस ने इस संबन में बताये कि बच्चा चोरी के मामले में जाँ चल रही है का करें मुने रहां जाँ पर हाया के बेलां अरु लगा वले बान जाजी साफी जी भेने लेंके जासा सभी लेके आँ अच्छा हम इनी बाजार कर अदमी लगना कोई कि तोहरा लाइका बाव तेको यह हाला भला आंकारा वापको ले पर नाहीं आता हुआ जब इस्टेर मा कैमूर जिले में दुर्गा पूजा की तयारी जोरो पर है जहां नवरात्री पर्व को लेकर नुआओ प्रखन मुख्याला इस्थित बकसर मोहनिया पत पर नुआओ बाजार के जै बजरंग दुर्गा पूजा समिटी द्वारा बाहर से आये पंडाल कारिगर पंडाल को आ अभी मन्यू सिर्वास्तव ने बताया कि नवरात्री पर्व को लेकर पंडाल का कार जोरो से चल रहा है जहां दुर्गा पूजा का पंडाल चार लाक की लागत से भव और आकर शर पंडाल बनाये जा रहा है नालंदा के गौरा भट विगार पंडाल बनाये जा रहा है वहां गाओं में खेत में काम कर रहे एक किसान की मौत हो गई आकाशी बिजली की चपेट में आने से किसान की मौत हो गई और अस्पतालों में डॉक्टरों ने मृत गोशित कर दिया फिलहाल इस घटना में परजनों का रोरो कर बुरा हाल है इसी के साथ पीडित परजन प्रशासन से मुआवजे की मांग कर रहे हैं इसके अलावा मुख प्रतिनिधी श्रीकांत कुमार पहुचेयो अम्रितक के परजनों से आर्थिक सहयोग दिया नवादा नगर के प्रसिद सांस्कृतिक संस्था स्रीजन आर्थ सास शकुनतला मेमोरियल म्यूजिक कॉलेज की ओर से नवरात्री के शुवपसर पर नवभक्त नवरंग करक्रम का आयोजन किया गया इस नवरंग करक्रम में मा शेल पुत्री की पूजा की गई शेल पुत्री का रूप बाल कलाकार अदिती सिनहा ने धारण किया संस्था के निदेशक बिजय शंकर पाट ने बताया कि मा दुर्गा को सरप्रथम शेल पुत्री के रूप में पूजा जाता है हिमाले की पुत्री के रूप में जन्म लेने के कारण उनका नाम शेल पुत्री पड़ा खबर कैमूर जिले से है जहां भववा रोड इस्तित स्टेशन पर पश्यम ट्रेन से कट कर दो लोगों की मौत हो गई मृतक यूवप की पहचान गाजी पुर जिले के पृत्वी पुर गाउन निवासी के पुत्र आदित पांडे के रूप में हुई है जबकि एक मृतक की पहचान थर्ड जेंडर के रूप में हुई है जानकारी मिली है कि थर्ड जेंडर पूनम कुमारी बैंड पार्टी में हास सिकलाकार थी जो बभुआ में एक किराए के कमरे में रहती थी वहीं घटना के संबन में बभुआ डी आर पी और एस आई नागेंदर कुमार बताते हैं कि स्टेशन मास्टर ने मामले में जानकारी सूचना के बाद शवो को कबजे मिले कर पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया गया आप चाहिंने गाजी पूर उत्रप्रदेश के रूप में पहत्यान किया गया रुप में पूनम कुमारी चाहर नाराइंप्र प्स्चिंद विहार का के रूप में पहचान किया क्या उसका अधहार काड़ में ait रिखा हुआ है उसमें कुछ लिखा हुआ है तो अब कुछ माटम के बाद में जेंडर है northern यह तो जांच की वीचाय है भागलपूर में नवगचिया अनुमंडल के नरायडपूर प्रखंड में ब्रहमरपूर दुर्गा मंदिर 350 साल पुराना है इस मंदिर को सिद्धी पीट मडी त्वारिका के नाम से जाना जाता है मंदिर पूजा कमिटे के अज्यक्ष डॉक्टर हिमानशु मोहन मिश्र दीपक ने बताया कि जिस तरह भगवान श्री राम का निवास इस्थान साकेत है श्री कृष्णे का और भगवान श्रंकर का कैलास है उसी प्रकार मादूर्गा का निवास इस्थान मडी दीप में है कहा जाता है कि ब्रमरपुर दूर्गा मंदिर में माँ अपने गमिनियों के साथ निवास करती है खास बात यह है कि कई जीलों में श्रधालू यहां आकर मन्नत मांगती है इसके लावा ब्रमरपुर दूर्गा मंदिर में तांत्रिक पददती बे विस्तार पूरवक नवरातर की पूजा होती है उसके परिवारि में इस जाती है बिहार के प्रसिद शक्ति स्थलों में सहर्चा जिले के महीशी में इस सित उग्रतारा मंदिर एक है सहर्चा में से 16 किलोमीटर दूर इस शक्ति स्थल पर साल भर स्रधालू का ताता लगा रहता है लेकिन नवरात के दिनों में यहां स्रधालियों की भीड दुगनी हो जाती है कहा जाता है कि शक्ति के 52 भागों में से एक हिस्सा यहां पर भी है महीशी उग्रतारा इस्थान के संबन में ऐसी मानता है कि सती का बाया नेत्र भाग यहां गिरा था रिशी विशिष्ट्र के उग्रतप की बदावलत भगवान को प्रसंद किया जाता है कठी साधना की कारण ही भगवती आधारिता उग्रतारा के नाम से जानी जाती है कर पहले दुसे स्ताई है जो कि अवं सक्थ AG कुटों में से ये एक सक्थी पीड OFFाऺवान के नाम से जानी जाती है कि यह सक्थापी यहाँ पर अभी तक किसी को सिध्वी प्राप्त नहीं हुआ है पहला बात यह दूसरा बात यह है जो कि यहां पे हर साल प्रेटकों की बहुत लंबी भीर रहती है खास करके महानावरात्रा में मादुरुगा की अशिम कृपा होती है जो कि तारा का ही एक दुरुगा भी है यह बचिष्चा अराधिता तारा शिला मई है यह अस्थाफित नहीं है अंकूरी है इनको बाम मार के पुजा किया जाता है यहां भगवती को दोटे मस्टान होता है दोटे म्होग होता है यहां अगर कोई भी तांतरिक हो जब तक यहां नहीं आएंगे उनको सिध नहीं होग सहरसा जिले में तेज रफतार का कहर जारी है सडकों पर चल रही तेज रफतार ट्रक ने 45 वर्सी वेक्टी को रॉन दिया इस हादसे में वेक्टी की मौके पर ही मौत हो गई खटना के बाद आक्रोशित लोगों ने बेजनाथ पूर सहरसा नेसनल हाईवे 107 पर टायर जला कर सडक जाम कर प्रदर्सन किया और पुलिस प्रशासन की खिलाफ जमकर नारे बाजी की वेक्टना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुची पुलिस ने घंटो बाद आक्रोशित लोगों को समझा बुझा कर जाम को हटवाया और उचित कारवाई की बाद कही खबर भागलपूर से है जहां वैट तरीके से नगर निगम ने जमीन पर कबजा कर उस पर कूड़ा डाल रही है वहीं जमीन के मालिक ने कोट में इस सम्वंद पर केस किया है तो वहीं नगर निगम के पूरो अध्यक्ष ने जमीन मालिक को धमकाते हुए कहा कि उसे उल्टा केस में फसा देंगे साथ में पीडित ने बताया कि नगर पंचायत अध्यक्ष और नगर पाली का अधिकारी को लिखित पत्र दिया है लेकिन अभी तक कोई ठोस कारवाई नहीं की गई है बिहार की खबरों में बस इतना ही देज दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार